दो रोयल्स के बीच में होने वाला है रोयल्स इनकाउंटर क्योंकि एक तरफ आगर रहेगा राजस्तन रोयल्स तो दूसरे तरफ रहेगा RCB यानि रोयल चल्लिंजर्स बेंगालोर और इसी बीच में मिल गया है कि कौलिफारichtet कौन कौन सा टीम खेलने वाला है क्योंकि पिछला मैच जो हुआ था ना RCB वर्सेश लक्रोस उपर जाइनिस का वहाँ पर RCB बहुत ही बैदिन दरिके से खेल कर जीत हासिल कर लिया है और वो क्वालिफायर 2 खेलने को चला आया है जो कि पहले क्वालिफायर में हारा हुआ टीम यानि राजस्तर रोयल्स के साथ खेला जाने वाला है तो ये वाला मैच ना बहुत ही क्रुशल मैच होने वाला है क्योंकि इस वाले मैच में जो जीत जाएगा वो खेलेगा सीधा फाइनल गुजराट के साथ और जो हार जाएगा वो बाहर चला जाएगा ठीक है मन्तब कोई भी गलती होने का चांस नहीं है क्योंकि जो भी टीम गलती करेगा वो ये टीम बहार चला जाएगा तो ये वाला मैच आप सभी लोगो देखने को मिलेगा 27 में को साम को सारे 7 बजे से आहमेदाबाद के स्टेडियम में और ये वाला मैच और फाइनल वाला मैच खेला जाने वाला है आहमेदाबाद के स्टेडियम में ही यानि गुजराट के नरंदन पूदी स्टेडियम में जो की गुजराट के लिए टो भाई डेविनेटले एक एडवन्टिज है लेकिन मैं एक बताना जाओंगा कि इस बाले पिचिस में न कॉलकाता वाले पिचिस की तरह इतना ज्यादा रन नहीं हो सकता है क्यूंकि यहां का पिच ज्यादा तर टर्णिंग पिच ही रहता है जहां पर फिनल लोग का मदद है और गेंद ना ज्यादा बहुतिन रिकेशे बलले पर नहीं आता है यह पर्फॉर्मेंस देख कर ही मैं बता रहा हूँ और जब नया खेल होगा तब कैसे होगा अभी तक नहीं पता है लेकिन परफॉर्मेंस तो ऐसा ही बता रहा है कि आप रण ज्यादा नहीं होता है आप अगर 170 भी कर लेते हो ना यहां पर आप टक क पर दे सकते हो मुझे ऐसा लगता है आप सब्सक्राइब क्या रहा होगा वह कमेंट पर बता हूँ लेकिन अभी अगर हम बात करने को जाए कि यह जो सेकेंड क्वालिफायर होने वाला है यह क्वालिपायर में दोरों टीमों का कैसा पोजिशन रहने वाला है मतलब बहुत स पर देश्डआ करेंगे और कॉंपरिजन करेंगे बताएंगे कुए गया को जी सकते हैं किना नरे के currents से सकते हैं और हम ब्रसेंटी से थी सकता है और कि प्ल Image C १्राइफर स lle governed के उपर इए कि ब्छय की देखने को मिलेगा और उसके सातना हम की प्लेयर कोन कई आध कर Ini बन सकता है उसके साथ statistically analysis करेंगे और मतलब की प्लेयर से अगर बता है न तो एक दो नहीं होगा मतलब हर एक performing खिलारी के ओपर हम गौर देंगे ठीक है तो चले वीडियो के एक दम से स्टार्ट करते हैं लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मुझे बैचानलों मैं हो अका सकते हैटे कार्म करते हैंे और राजशन यह नहीं करने कहें और निराशन जातिआ हुए को सबसे पहले बात करने कुझा cracking काई से RCB का पल्ला overall में थोड़ा सा भारी है लेकिन बहुत ज्यादा भारी नहीं है लेकिन अभी अगर हम बात करने को जाए इस वाले सीजन पर 22 की सीजन में ये दोडिम आपस में दोदाफा भिड़ चुका है जहाँ पर एक मैच में RCB यानि जी थाजिल क्या था चार विकेट से वही पर दूसरे वाले मैच में राजस्तान रॉयल्स जी थाजिल क्या था टोटल 29 रनों से तो इधर पर अगर बात करें साल की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि टाई बैट रहे लेकिन अभी अगर हम बात करने को जाएगी दुनों टेमों का प्रिट्वेल प्लेंग लेवन क्या बन सकते इस मैच के लिए तो सबसे पहले अगर हम राजस्तान रॉयल्स को पर गौर देना तो आप सभी लिए को देखने को मिलेगा कि राजस्तान रॉयल्स मुझा ऐसा लगता है कि अपना फिछला वाला प्लेंगे में लेकर ही जाएगा त्योंकि वह प्लेंग लेवन ना बैदर खेला है ठीक है मतलब पूरा सीजन बैदर खेला है एक मैच में अगर थोड़ा सा भी प्लॉप जाता ह तो उसमें कोई भी ज्यादा परिशानी की बात नहीं होगा तो आप देखो कैसे अपलेंगे में राएगा राजस्तान का सबसे बैल ओपन करने वाला है जौस बडलर के साथ यसल विजाएसवाल उसके बाद तीसरे नमबर पर आपका संजु सैंसन हो गया चान नमबर पे द कुलदीब सेन को भी मैच के लिए खिलाया जा सकता है यह मैं आप लोग बता दे रहा हूँ लेकिन आइधिंग ओवे मैक कोई को ही खिलाया जा सकता है ठीक है अब यह अगर हम बात करने को जाए आरसी यानी रॉयल चलेंजिस बैंगालोर की रीम का परिटर भी प्लेंगे में ठीक है उसके बाद आप देख सकते हो कि चार नंबर पे ग्लेन मैक्सवेल पाच नंबर पे महीपाल लोंबर और छे नंबर पे साहवाज अवमत को मैं रखाऊ साथ नंबर भी दिनिस्ट कार्ट ठीक है मतलब आगे-पीछे होता है सिच्वेशन के वाइस उसके बाद आ कि कौन सक्रिंश मैच को जीच सकता है तो अब अगर हम बात करें कॉमपरिजन के उपर तो क्या बन सकते है दोनों टिमों के बीच में तो आप देखो सबसे बहले अगर हम ओपनिंग से स्टार्ट करें न तो आरर यारी राजस्तन रोयल्स को और से ओपनिंग करने वाला है आपको डेखने को मिलेगा कि राजस्तन रोयल्स का पल्ला बहुत भारी है क्योंकि राजस्तन रोयल्स ना कॉंसिस्टेंट ओपनिंग में अबंतर स्टार्ट दे रहा है और वो स्टार्ट ज्यादा रनों पर तबदिल कर रहा है तो इस चकापर मुझे ऐसा लगता है कि नो संजु संजु संग्साइब देफ़ अपने तके दार है और यह जो कि टार्य वालेगें तो राज आया है और वही पर आप देख सकते शेम और जो कि हर मैं इसमें कॉल दे राहे दिव पारी कर हार मैच में कॉल दे रहे है महीं पाल लोंग भी अपने आपको ठीक ठाक तरिक कि डिफिनिटी मिलोडर में टाइट है को उसके बाद अगर हम लोडर को देखने को जाए ना तो आर्सीप को और से लोडर में खेलने वाला है आप देख सकते हो कि सैमाजामे, दिनिश कार्तिक, वन इंटो हसना रंगा और हर्शल पर यह चार की लाड़ी को खिलाया जा सकता ह गार्श बी को और से लोडर में और वही खेलता है, दिक है, और अगर उर राजन रौरस dolator में खेलने वाला है रियन प्राग, रभीया श्मिन और ट्रेंडवल, इस बयाग में मुझे बताना पड़ेगा कि राजस्तन रोलस का पल्ला भारी नहीं है, राजन पल्ला भारी ह से खेल रहा है लेकिन अगर उनको ऊपर खिला जाता है तो यह अच्छा खेलता है अगर नीचे खिला जाता है तो उतना भी वह एक्स्प्रोसिब तरीके से नहीं खेल पाएगा जितना तरीके से खेलेगा दिनेश कार्तिक सेहवाज हमेद के पास भी कॉल्टी है ठीक है तो इस भी आगर में आवता हूँगी दिनेश कार्थिक के चलते ना मैं रखूंगा भाई रेंग करवाऊंगा उपर ठीक है तो लो अडर में रसी का पल्ला भाहिर रहेगा तो अब एक आडम स्पिन बॉलिंग को देखने को जाएं तो डिचाल उसके साथ आपका रभीए स्पिन और व chcia कारेगा तो स्पिनिंग उप्चं क्यों मतलब क्वांटिटीं में है आर सी ब्यार कोसिफिक पास लेकिन मैं बता हूँगा कि इस व्याग में टाई बैटने वाला है क्योंकि quality दोनों डिमों के पास समान है एक तराफ अगर purple cap holder है तो उससे एक wicket कम लेकर बैटा हुआ है हसर रंगा तो अभी बताओ मतलब quality दोनों डिमों के पास यह ठीक है बता हुए ठीक है मतलब बताने की बात नहीं है तो अवरल में अरट आप देखने को जाना तो वरल्बार अब देख सकते हुए राजस्तान ओपेनिंग में जीसा सिल क्या है मिदल ओर में टाई बन गा है लोओर ओर में RCB का पला बारी है स्पिनिंग भी बाग और पेस बॉलिंग अटक में भी न टाई बन गा है लेकिन मैं बताऊँगा कि क्वांटिटी मेटर करेगा इधर पर ठीक है मतलब RCB के पास जादा स्पिनिंग ओप्शन है जो कि RCB को हमेदबाज जासे पीचस में न कारगर साबित कर सकता है मैं यह आप सभी लोगों को बता दे रहा हूँ यह आप न नोट करके रखो क्योंकि अगर फैसला आता है लास्ट में जाकर कभी भी न तो यह वाला एक option रहता है जो कि RCB के पास ज्यादा बहतर है मैं यह बता रहा हूँ लेकिन overall में अगर आप देखने को जाऊना तो टाई बनेगा लेकिन लास्ट में बता हूँ एक देखने वाला चीज़ों का और यह best rivalry हमको देखने को मिलेगा उसके बाद जब जोस बड़नर बल्ले बाजी करने को आएगा तो ओपोनेंट से जब जोस हेजलूट के इंद बाजी करने को आएगा तो दो जोसों के बीच में जब मैच होगा मतलग जो विरंथ होगा वो बज़ देखने को मज़ा आएगा उसके बाद जब सज्ज़ू सब्सांट बल्ले बाजी करने को आएगा उनके सामने जब 1 इंडू हसरंगा अपना स्पिन लेकर आएगा हाला कि सज्ज़ू समसरं smile स्पिन बहतर केरता है लेकिन 1-2 हसरंगा एक अलग वाला मिस्ट्री केरेट करता है अपने स्पिन में तो उस जगह पर ये दोनों का राइवेलरी हमको देखने को मुझा आएगा और उसके बाद जब बल्ले बाजी करने को आएगा रजित पाटीदार जो की बहुत आला किसम का एक गेम खेल रहा है RCB के और से तुछ जगह पर जब सामने से गेंद बाजी करने को आएगा पाचो राइवेलरी में से आपको कौन सा राइवेलरी सबसे ज्यादा देखने को मज़ा आएगा ना वह आप लोग जरूर से कॉमेंट कर रहा हो बताओ और मुझे अगर मैं परसनली बताओ ना तो मुझे ऐसा रगता है कि जो राड कोली के सामने परशित देखिशन वह अगए तो आपके साथ की बन सकता है सबसे पहले ना बल्ले बाजी में देखो फैब डुपलेशीज जो के बहुत ही बहुत ही बहुत इस सेते खेल कर इस सीजन में 4-4-3 run क्या है व्याड कोली 3-3-4 run क्या है दिनेश कार्थीक भी 324 run लगा चुका है ग्लेन मैस्वेल भी 287 run लगा चुका है जो कि नीचे आका ठीक है उसके बाद आप रजित पाड़िदार को देख सकते हो सहवाज आउमत को देख सकते हो बहुत ही बैदनेर किसे खेला है य आप देखो ना आप रायस्तान रॉयल स्कोर तो राजस्तान रॉयल स्कोर उसी आप देख सकते हो भाई साब जो कि अकेला 788 run करकर बैठा हुआ हुआ है उस 215 उसके बाद आप देखे तो कि रवी चंद्र नश्मिन जो कि इस साल में थोड़ा सा अलग वाला लेवल का गेम खेला है तो वह भी वही एक 215 रन करकर बैठा हुआ है तो इस विवाग को अब देखो ना तो इधर पर आपको सीधे तौर पर देखने को मिलेगा कि दोनों टीमों के पास ही ना क्वालिटी की प्लेयर से जो की रन बनाएगा इस टीम के लिए ठीके और अगर आप बैटिंग में ओवरन में देखने को ज टोटल मिला कर 1860 रन किया है तो इस विवाग को देखते हुए ना बैटिंग में डेफिनेटी आरसी बीक से राजस्तन लौल का डिप्थ ज्यादा बहतर ज्यादा रन किया है ठीके तो यह था आपका बल्ले बाजी में की प्लेयर जो की इस टीम के और से खेलेगा आपके सा की प्लेयर को देख सकते हो की प्लेयर को देख सकते हो जहां पर मैं चार खिलारी का नाम लिया हूँ टॉप का आप राजस्तन लौल्स के उसे यूजी चहल को देख सकते हो जो कि 15 मैच खेलकर 15 विकेट लिया है ट्रेंट बोल्ट को देख सकते हो जो कि 14 मैच खेलकर 14 विके लिया है जोस इजिलूड जोकि सरफसर 11 मैच खेल कर 18 विकेट चटका चुका है और वहीप हर महामस तिरा जोकि 14 मैच खेल कर 9 विकेट चटका चुका है तो इस लिबाग को देखते व Nicholas में की प्लेज को देखते हुए आपको देखने को मिलेगा की RCB ze When protecting लेकिन अभी आप सभी लोगों को मैं अगर बताने बोलू कि अब बताओ कि कौन से रिम जीच सकते तो अभी कॉमेंट करो बताओ कौन से रिम इस मैच को जीच सकता है ठीके लेकिन मैं अगर इंडिविजुयली बताओ ना और अगर मैं कॉंडिशन को देखू ना तो थोड़ा सा पला टाई बैटने वाला है क्योंकि मुझे ऐसा लगता ह है कि I am totally confused ठीके मुझे ऐसा लगता है कि दोनों टीमी ना इधर पर बहुते बैंदर के इसे खेल कर आया है मैं क्यों बता रहा है कि टाई होने वाला है क्योंकि देखो RCB के पास सब कुछ का डिप्ट ज्यादा बहतर है गेंद बाजी में option बहुत सारा है बल्ले बाजी में भी आप साथ नंबर पर अगर दिनिश कार्थिक को उतारते हो या फिर सेवाज अउमत को उतारते हो तो वह भीना quality दे सकता है लेकिन वह वाला डिप्ट आर राजस्तन रॉयल्स के पास नहीं है लेकिन राजस्तन रॉयल्स करना हर एक खिलारी अपने आपको बहुत दी से RCB से ज्यादा point लेकर बैठा हुआ था points टेविल पर भी तो कुझे जो लगता है कि राजस्तन रॉयल्स के पास भी quality है जो कि RCB बीट नहीं कर सकता है और RCB के पास भी quality है वो भी राजस्तन रॉयल्स भी बीट नहीं कर सकता है तो ये वाला match ना मजा आएगा देखने को म दोनन में भी fight होगा मैं आप लोगों को इधर बता दे रहा हूँ और दोनों दोनों का ही ना गेंद बाजी बहतर है इसमें कोई दोर आए नहीं है लेकिन बहुत डिपेंड करेगा जौस बटलर को उपर जौस बटलर अगर उपर से स्टार्ट देता है बहता तो राजस्तन मैच को जीट जाएगा मैं आप लोगों को इधर बता दे रहा हूँ ठीक है राजस्तन रॉयल्स मैच जीतेगा कब जब जौस बटलर उपर से बहतर स्टार्ट देगा ठीक है मतलब पिछला मैच वह बहुत ही बहतर नहीं से खेला ता लेकिन गेंद बाजी में वह बहुत ध अगले साला यह बहुत जादा गुन पता है तो उस जगा पर आप लोगा क्या रहा होगा भोगह भरसे को पता दिया और टूटल एनस जिसका लागा दरीच बने रहो ठीक है चैनल के साथ बने रहो आगे भी बहुत ही बड़िया बड़िया वीडियो आएका उसके लिए स्टेट्यून बबाई टेक क्यार और एक बात भाई मैच को इंजॉय करना ठीक है मैच को इंजॉय करना मत भूलना क्यूंकि आपका टीम हारे या पर जीते इंडिया का ही सभी खि ठाटे से पेडिया गड़ियाओ न्यक्टेच झालओ राडड़िया बहुत्ते बाब के